Welcome back friends, ये हमारी video number 12 C programming series के ऊपर। और इस सीरीज़ की प्रीवियस वीडियोस में हमने डिस्कस किया था कंडीशनल स्टेटमेंट्स को, यानी कि जो हमको डिसीजन मेकिंग में हेल्प करते हैं, आपका इफ़ स्टेटमेंट है या स्विच स्टेटमेंट है। एंड then हमने डिस्कस किया था लूपिंग कॉन्सेप्ट्स को, यानी कि अगर कुछ स्टेटमेंट्स को हमने किसी कंडीशन के बेस पे बार बार रिपीट करना है तो उसके लिए हम लूप का इस्तेमाल करते हैं। और इस वीडियो में अब हम डिस्कस करने वाले हैं जंपिंग स्टेटमेंट्स को, यानी कि अगर हमको प्रोग्राम का जो फ्लो है या जो एग्जीक्यूशन वहाँ पे हो रहा है तो एग्जीक्यूशन जो है या फ्लो ऑफ कंट्रोल जो है उसको अगर हमने किसी कंडीशन के बेस पे ब्रेक करना है या कुछ इस पार्ट हमने स्किप करना है या इंटायरली किसी दूसरे पार्ट में हमने जाना है, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं जंपिंग स्टेटमेंट्स को। तो इनको भी हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, जो हमारा टॉपिक इस वीडियो के लिए है जंपिंग स्टेटमेंट्स। जंपिंग स्टेटमेंट्स, तो पहले इसका कौन, इनका जो कॉन्सेप्ट है वो हम यहाँ पे देखते हैं, इनका जो मेन काम है, जो सिंटैक्स है वो हम देखेंगे। देन इन्हीं सभी कॉन्सेप्ट्स को हम यहाँ पे प्रैक्टिकली भी देखेंगे। एंड then next video से जितने भी हमारे कॉन्सेप्ट हैं, भले वो आपका लूपिंग का हो या आपके जंपिंग स्टेटमेंट्स हो, कंडीशनल स्टेटमेंट्स हो, इन सभी की मदद से हम प्रोग्राम्स क्रिएट करेंगे, कुछ पैटर्न्स भी हम क्रिएट करेंगे जिससे कि इन सभी को हम एक साथ इंप्लीमेंट कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो जंपिंग स्टेटमेंट्स हमारे होते हैं c language में, एक तो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है ब्रेक स्टेटमेंट जो हमने स्विच स्टेटमेंट के साथ इस्तेमाल किया था। एंड यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कंटिन्यू स्टेटमेंट को, एंड हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे गो टू स्टेटमेंट को, एंड यहाँ पे रिटर्न स्टेटमेंट भी आपका होता है। ये भी हमने बेसिक सा देखा हुआ है। इंट फंक, मेन फंक्शन जो होता है वो आपका रिटर्न ज़ीरो हम वहाँ पे लिखते हैं टर्मिनेट करने के लिए या रिटर्न करने के लिए उस फंक्शन से। एंड फाइनली एक एग्जिट फंक्शन भी यहाँ पे सपोर्ट करता है। तो ये सभी हमारे जंपिंग स्टेटमेंट्स के पार्ट हैं, यानी कि ये फ्लो ऑफ कंट्रोल जो है या फ्लो ऑफ एग्जीक्यूशन जो है प्रोग्राम का, उसको मैनिपुलेट करने में हेल्प करता है। तो इन दोनों को हम यहाँ पे पहले साथ में देखते हैं, क्योंकि दोनों में इनका जो वर्किंग है प्रोसीजर ऑलमोस्ट सेम है, बस छोटा सा यहाँ पे डिफरेंस है। अब देखिए ब्रेक स्टेटमेंट यहाँ पे हेल्प करता था हमको स्विच स्टेटमेंट में आपका ब्रेक करने के लिए पूरे स्टेटमेंट को। तो इसी को हम यहाँ पे लूपिंग में भी समझेंगे। तो डायरेक्टली इसका एग्जाम्पल से हम यहाँ पे समझते हैं। तो मान लीजिए सबसे पहले मुझे एक वैल्यू यहाँ पे प्रिंट करानी है one two three four five six seven eight nine and ten. तो ये सभी मुझे इस फॉर्म में वर्टिकली प्रिंट कराने हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ लूप में जब भी आपकी वैल्यू जो है वो यहाँ पे फाइव अगर होती है तो उस लूप को हम टर्मिनेट कर दें, तो वो हम कर सकते हैं ब्रेक स्टेटमेंट की मदद से। तो इसको देखिए सिंपली एग्जांपल से इसको हम यहाँ पे समझते हैं। तो इंक्लूड यहाँ पे हमने किया अपनी standard input output header file को, then int main, एंड then यहाँ पे हमने वेरिएबल ले लेने हैं। तो a equals to one, चलिए स्टार्टिंग से भी आप ले सकते हैं या लूप के अंदर भी आप ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल फॉर, अब यहाँ पे अगर आप स्टार्टिंग में लेंगे तो आपको यहाँ पे फर्स्ट पार्ट जो है उसको आप अगर नहीं भी लेते हैं तो चलेगा, लेकिन अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते, अगर आप स्किप नहीं करना चाहते तो ऊपर डिक्लेयर ना करके आप इसके अंदर ही भी डिक्लेयर कर सकते हैं। तो दोनों मेथड आपको पता है, a is less than equals to ten and then a equals to a plus one या a plus plus आप यहाँ पे लिखेंगे। तो देखिए सिंपल सा है, करली ब्रेसेस में हम यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं प्रिंटफ में परसेंट डी स्लैश एन, क्योंकि वर्टिकली हमको प्रिंट करना है, एंड then आपका ए। तो इससे इस फॉर्म में तो ये सिंपली हमारा प्रिंट हो जाएगा अगर इसको हम एज इट इज़ चलाएं। अब यहाँ पे देखिए कंडीशन हम कहाँ पे लिखेंगे, हमको 5 पे यहाँ पे ब्रेक कर देना है। तो 5 अगर आप चाहते हैं कि 5 भी यहाँ पे प्रिंट हो तो आप प्रिंट एफ के बाद यहाँ पे ब्रेक करेंगे, और आप चाहते हैं केवल 4 तक यहाँ पे ब्रेक हो जाए, यानी कि 4 के बाद 5 भी ना आए, तो उसके लिए फिर आपको इसके ऊपर यहाँ पे यानी कि प्रिंटिंग से पहले ही इस लूप को टर्मिनेट करना है या ब्रेक करना है। तो मान लीजिए अभी हम चाहते हैं कि 5 भी यहाँ पे आए, तो अब हम यहाँ पे इसके नीचे कंडीशन लिखने वाले हैं इफ अगर ए की वैल्यू हमारी 5 यहाँ पे होती है तो सिंपली ब्रेक, ब्रेक यहाँ पे आ जाए। आप चाहें तो इसको करली ब्रेसेस के अंदर भी यहाँ पे लिख सकते हैं, लेकिन एक सिंगल स्टेटमेंट ही हमने लिखना है तो करली ब्रेसेस की हमको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, या कंपाउंड स्टेटमेंट हमने यहाँ पे नहीं बनाना है। तो सिंपल सा है, आई होप आपको ब्रेक स्टेटमेंट यहाँ पे समझ में आया होगा। तो अगर आप इसको इसके ऊपर यहाँ पे लिखते तो क्या होता, ये 4 पे यानी प्रिंट नहीं होता, उससे पहले ब्रेक हो जाता। तो यहाँ पे देखिए सिंपल है, सबसे पहले ए की वैल्यू 1 है तो 1 प्रिंट होगा, कंडीशन अभी ट्रू नहीं हुई है। देन अगेन लूप में 1 का इंक्रीमेंट है तो 2 के लिए भी यहाँ पे चेक होगा, 2 is also less than equal to 10 या लेस देन 10। 3 पे भी आपका कंडीशन ट्रू है, 4 पे भी ट्रू है, 5 आते ही ब्रेक होते ही ये पूरा टर्मिनेट यहाँ पे हो जाएगा एंड कंट्रोल सीधा आ जाएगा रिटर्न 0 पे एंड प्रोग्राम आपका टर्मिनेट होगा। तो सिंपल है, ये तो टर्मिनेशन में हेल्प होता करता है, तो इसको भी हम प्रैक्टिकली जैसे जैसे सीरीज आगे बढ़ेगी इसको हम काफ़ी यूज़ करने वाले हैं। तो नेक्स्ट हम देखते हैं कंटिन्यू स्टेटमेंट को। तो देखिए कंटिन्यू स्टेटमेंट यहाँ पे क्या करेगा, कंटिन्यू स्टेटमेंट यहाँ पे हेल्प करता है आपके जो कोड है उसको स्किप करने के लिए। तो ये कैसे होता है, पहले छोटा सा 1 टू 10 में अगेन यहाँ पे प्रिंट करता हूँ। तो मान लीजिए हमारा सेम ही यहाँ पे पैटर्न है, तो इंक्लूड हमने यहाँ पे कर लिया standard input output header file को, देन आपका इंट मेन यानी कि main function, and then int a and for A equals to one से लेकर a is less than equals to ten and a equals to a plus one हमने यहाँ पे कर दिया। तो यहाँ पे देखिए अगर हम डायरेक्टली प्रिंट यहाँ पे करते हैं तो अभी तो सेम ही यहाँ पे रिजल्ट आएगा, यानी कि वन टू टेन हम यहाँ पे सिंपली प्रिंट कर रहे हैं। तो मान लीजिए अगर हम यहाँ पे ब्रेक की जगह अगर कंटिन्यू करते हैं, if a equals to equals to five, तो हमने कहा यहाँ पे कंटिन्यू हमने करना है। तो देखिए कंटिन्यू स्टेटमेंट जैसे ही यहाँ पे इंकाउंटर होता है तो कंटिन्यू स्टेटमेंट क्या करता है, इसके बाद जितने भी यहाँ पे स्टेटमेंट्स होते हैं उनको ये स्किप करता है और जो कंट्रोल है इसको ये वापस लूप के टॉप पे ले जाता है। यानी कि इसके बाद अगर और यहाँ पे स्टेटमेंट होते तो वो सभी हमारे स्किप यहाँ पे हो जाते, वो एग्जीक्यूट नहीं होते जैसे ही कंटिन्यू स्टेटमेंट यहाँ पे इंकाउंटर होता है। तो यहाँ पे देखिए अभी तो फिलहाल यहाँ पे ए इक्वल्स टू फाइव हमने लिखा तो है, लेकिन यहाँ पे आउटपुट में वन टू थ्री फोर इस तरीके से सभी आपके यहाँ पे आने वाले हैं, क्योंकि इसके बाद कोई भी स्टेटमेंट यहाँ पे है ही नहीं। तो अगर हम इसी स्टेटमेंट को ऊपर लिखते हैं, यानी कि अगर हम इसको यहाँ पे ना लिख के इसको अगर हम नीचे लिखेंगे तब आपको थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस नज़र आएगा। तो प्रिंटफ के अंदर अगर हम यहाँ पे लिखते हैं percent D slash N and आपका यहाँ पे ए, तो यहाँ पे देखिए अब आपको यहाँ पे डिफरेंस जो है नज़र आएगा। Then return zero and program close. तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे जो ए की वैल्यू है, सबसे पहले ए की वैल्यू वन होगी, तो वन में तो आपकी कंडीशन ट्रू नहीं है, तो इसके बाद एक ही स्टेटमेंट है कंटिन्यू, ये भी एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो प्रिंटफ में आपका वन आएगा, then two, then three, then four, and जैसी वैल्यू यहाँ पे फाइव होती है तो कंटिन्यू। तो कंटिन्यू क्या करता है, आपका जो कंट्रोल है उसको टॉप पे भेज देता है। तो टॉप पे भेजेगा तो फाइव यहाँ पे प्रिंट नहीं होने वाला एंड डायरेक्टली आपका सिक्स यहाँ पे प्रिंट होगा एंड then ये आपका कंटिन्यू यहाँ पे रहेगा। तो मान लीजिए अगर आपसे ये बोला जाता है आप यहाँ पे फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर का सम निकालिए एंड उसमें से फाइव को आपने उसका सम नहीं निकालना है, तो वो हम यहाँ पे कर सकते हैं। चलिए इसको हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो इसको मैं डायरेक्टली कोड यहाँ पे अब लिख देता हूँ। तो इंट ए एंड फॉर आपका ए इक्वल्स टू वन से लेकर a is less than equals to ten, a equals to a plus one, and हमने सम निकालना है तो एक वेरिएबल हम यहाँ पे ले लेते हैं सम नाम से, जिसमें इनिशियली हमने जीरो यहाँ पे दिया है। तो सिंपल सा है, जैसे जैसे लूप चलेगा तो हम यहाँ पे सम निकालते रहेंगे एंड यहाँ पे आप एक कंडीशन लगाते हैं कि इफ़ ए अगर आपका फाइव होता है तो आपने कंटिन्यू यहाँ पे कर देना है, यानी कि कंट्रोल टॉप पे यहाँ पे दे देना है, वरना हम यहाँ पे सम में जो है सम तो हमारा रहेगा ही और साथ में ए में जो वैल्यू है वो भी यहाँ पे आती रहे, तो आप सिंपली लूप के बाहर इस स्टेटमेंट को प्रिंट यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ए की वैल्यू वन होगी तो वन एंड सम में ज़ीरो है, वन प्लस ज़ीरो तो सम में आ गया हमारा वन।
देन अगेन री एग्जीक्यूट हमारा लूप होगा, ए की वैल्यू टू होगी, तो सब में ऑलरेडी वन है तो वन प्लस टू सम की वैल्यू थ्री हो गई। देन अगेन लूप में चेंज आएगा, लूप में वैल्यू हो जाएगी थ्री, तो थ्री प्लस थ्री सम में आपका आ गया सिक्स, एंड देन लूप की वैल्यू यहाँ पे फोर है तो four plus six ten, and जैसे ही फाइव आएगा तो फाइव प्लस टेन फिफ्टीन नहीं होने वाला है, आपका ये स्किप होगा एंड डायरेक्टली सिक्स यहाँ पे वैल्यू जुड़ने वाली है, यानी कि नेक्स्ट वैल्यू जुड़ेगी। तो आई होप आपको कंटिन्यू यहाँ पे समझ में आ गया होगा। एंड देन आप सिंपली यहाँ पे प्रिंटफ में सम जो है वो लिख सकते हैं, सम इज सम, जिसमें कि आपका यहाँ पे हमने फाइव को इंक्लूड नहीं किया है, परसेंट डी एंड सम नाम के वेरिएबल में है। तो return zero and finally close. तो सिंपल है। तो आई होप आपको ब्रेक एंड कंटिन्यू यहाँ पे समझ में आया होगा। तो अब हम देखते हैं यहाँ पे गो टू स्टेटमेंट को, आपका रिटर्न स्टेटमेंट को एंड एग्जिट स्टेटमेंट को भी। तो उससे पहले अगर आप नोट्स बनाना चाहें, इन प्रोग्राम्स को आप खुद ही करना चाहें तो स्क्रीनशॉट आप इस, आप इसका ले सकते हैं। देन हम डिस्कस करेंगे आपके जो बचे हुए हमारे स्टेटमेंट्स हैं। तो आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो अब हमारे जो नेक्स्ट स्टेटमेंट है गो टू स्टेटमेंट, रिटर्न या एग्जिट, इनको हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं go to statement, return statement and आपका एग्जिट स्टेटमेंट को। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं गो टू स्टेटमेंट को। तो देखिए गो टू स्टेटमेंट जो है ये लिया गया है आपका असेंबली लैंग्वेज से, जो कि आपका एक मशीन लैंग्वेज है, यानी कि मशीन लैंग्वेज सबसे बेसिक लैंग्वेज है, देन असेंबली लैंग्वेज, देन आपका हायर लैंग्वेज आती है सी, सी प्लस प्लस या और जो लैंग्वेजेज है। तो गो टू स्टेटमेंट आपका असेंबली लैंग्वेज में ज़्यादा यूज़ होता था और ये मेन हमको हेल्प करता है आपके प्रोग्राम में फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड जंपिंग में। तो पहले तो इसका सिंटेक्स देखते हैं, एक बेसिक एग्जांपल यहाँ पे देखते हैं एंड देन इसको हम थोड़ा सा और यहाँ पे समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। वैसे इसको ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता है एंड जो मॉडर्न हमारी लैंग्वेज हैं, जो और हायर लैंग्वेजेज हैं, वहाँ भी आपको केवल ज़्यादातर ब्रेक एंड कंटिन्यू का ही इस्तेमाल मिलता है, लेकिन c language इसको सपोर्ट करता है तो इसको भी हम यहाँ पे समझेंगे। तो इसको डायरेक्टली एग्जाम्पल से हम यहाँ पे समझते हैं। तो इसका जो बेसिक सिंटैक्स है वो है गो टू, जो कि एक कीवर्ड है, एंड देन आपका यहाँ पे एक लेबल हम बनाते हैं एंड देन आपका सेमीकॉलन आता है एंड लेबल जब हम बनाएंगे तो यहाँ पे कोलन आएगा एंड इसके अंदर कुछ हमारे स्टेटमेंट्स आते हैं। तो ये इसका बेसिक सिंटैक्स है। तो इसको कैसे इंप्लीमेंट करना है वो हम एक प्रोग्राम से यहाँ पे समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंक्लूड हम यहाँ पे करेंगे अपनी हेडर फाइल को। तो पहले कॉन्सेप्ट हम देखते हैं, देन इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को हम प्रैक्टिकली भी यहाँ पे देखने वाले हैं। तो देखिए इंट मेन, तो यहाँ पे अगर डायरेक्टली सबसे पहले हम फॉरवर्ड जंपिंग को अगर देखें तो हमने यहाँ पे लिख दिया, मान लीजिए गो टू से हेलो करके एक लेबल हम यहाँ पे बनाते हैं, सेमी कॉलन, एंड देन कुछ स्टेटमेंट्स हम यहाँ पे लिखते हैं। चलिए एक स्टेटमेंट हम यहाँ पे लिख देते हैं प्रिंटफ के अंदर। हमने कहा टुडे इज ग्रेट, हमने यहाँ पे लिख दिया।
एंड then हम लेबल क्रिएट करते हैं, तो लेबल सिंपल सा हमारा है से हेलो। एंड जब भी आप लेबल क्रिएट करेंगे तो कोलन आपने लगाना है। गो टू स्टेटमेंट के साथ अगर आप यूज़ करेंगे तो सेमी कॉलन, एंड जब आप लेबल क्रिएट कर रहे हैं तो केवल कोलन। एंड इसके अंदर भी कुछ स्टेटमेंट हम लिख देते हैं, print F go to statement ही चलिए हम यहाँ पे प्रिंट करवाते हैं। एंड एक और स्टेटमेंट हम लिख देते हैं, फॉर एग्जांपल ग्रेट हमने यहाँ पे लिख दिया। तो दो स्टेटमेंट हमने यहाँ पे लिखे हैं। एंड then आपका return zero, return zero and finally program से हम एग्जिट करते हैं। तो सिंपल है, सबसे पहले जैसी गो गो टू से हेलो हमको यहाँ पे मिलता है तो ये लेबल जो है ये आपका आपका जो कंट्रोल है उसको सीधा यहाँ पर ले आएगा। तो इससे होगा क्या, लेबल आपका चलेगा और ये दो स्टेटमेंट प्रिंट होंगे, यानी कि go to statement and great आपको मिलेगा। तो आउटपुट स्क्रीन पे इस तरीके से आपको मिलता है गो टू स्टेटमेंट एंड दूसरा हमारा है ग्रेट। तो दो स्टेटमेंट तो आपको यहाँ पे मिलेंगे और इस तरीके से अगर आपको चाहिए तो स्लैश एन भी आपने यहाँ पे लगाना पड़ेगा, तो ये तो आपको मिलेगा। तो अब देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि जब भी हम गो टू को इस्तेमाल करते हैं तो उसके बीच में अगर कोई भी स्टेटमेंट है तो ये इन सभी स्टेटमेंट्स को स्किप करता है। अभी तो फिलहाल एक ही स्टेटमेंट है, तो इस स्टेटमेंट को स्किप करके सीधा कहाँ पे जंप कर देगा, आगे जंप कर देगा, यानी कि फॉरवर्ड जंपिंग करेगा। तो ये इसका एक छोटा सा ड्रॉबैक यहाँ पे है। अगर ये स्टेटमेंट नहीं होगा, इसको आप कमेंट में डाल देंगे, तब तो ये प्रोग्राम आपका सही है। अब देखिए अगर हम बैकवर्ड जंपिंग करते हैं, मान लीजिए अगर ये स्टेटमेंट यहाँ पे नहीं होता और ये स्टेटमेंट हमारा जो हमने ब्लॉक क्रिएट किया है इसके बाद होता या लेबल के बाद अगर होता, फॉर एग्जांपल गो टू आपका से हेलो, अगर ये इस तरीके से यहाँ पे होता तो यहाँ पे हमको आउटपुट में क्या रिजल्ट मिलता। अगर हम बैकवर्ड जंपिंग यहाँ पे करते हैं तो देखिए सबसे पहले प्रिंटफ तो आपका है, ये तो एज इट इज़ अब आएगा, यानी कि पहला स्टेटमेंट आपका होगा today is great, then label है तो लेबल जब तक हम गो टू स्टेटमेंट यूज़ नहीं करेंगे लेबल नहीं चलेगा। तो गो टू से हेलो, तो से हेलो जैसे ही हम करते हैं कंट्रोल अब ऊपर जा रहा है, यानी कि बैकवर्ड जंपिंग अब हो रही है। तो जैसे ही ऊपर जाएगा दोनों स्टेटमेंट प्रिंट होंगे, लेकिन फिर जो अगला स्टेटमेंट है वो आपका गो टू से हेलो ही है, यानी कि अगेन ये जंप करेगा, देन अगेन ये जंप करेगा, तो ये आपका एक इन्फिनिटी लूप की तरह यहाँ पे चलता रहेगा। तो जब भी आप गो टू स्टेटमेंट को इस्तेमाल करते हैं तो आप कोशिश कीजिए कि उसमें साथ में कोई आपका कंडीशन भी हो जिसकी वजह से इस प्रॉब्लम से हम यहाँ पे बचे, यानी कि इन्फिनिटी टाइम्स आपका ये लूप एग्जीक्यूट ना हो या लूप की तरह ये एग्जीक्यूट ना हो। तो इसके लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल हम यहाँ पे लेते हैं। हम यहाँ पे टेबल जनरेट करते हैं किसी भी नंबर की आपका यहाँ पे गो टू स्टेटमेंट की मदद से। वैसे आपको पता है अगर टेबल हमको जनरेट करनी है तो नॉर्मली हम किसी भी लूप से कर सकते हैं, सभी से हमने एग्जाम्पल में देखा हुआ है, लेकिन अभी हम गो टू से भी इसको ट्राई करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डायरेक्टली एग्जाम्पल मैं इसका लिखता हूँ।
तो अभी इसको हम प्रैक्टिकली भी देखेंगे, पहले इसका कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे समझते हैं। तो इंट मेन एंड यहाँ पे एक वैल्यू हम ले लेते हैं ए इक्वल्स टू वन एंड एक नंबर भी हम ले लेते हैं फॉर एग्जांपल फाइव, जिसकी टेबल हम जनरेट करेंगे। आप चाहें तो इसको स्कैनएफ की मदद से यूज़र से भी ले सकते हैं। एंड then हम एक लेबल यहाँ पे क्रिएट करते हैं टेबल, एंड टेबल के अंदर हम यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं आपका percent D slash N and N multiply by number. तो देखिए अगर इस स्टेटमेंट को केवल ऐसे ही हम देखें एंड डायरेक्टली हम यहाँ पे करते हैं गो टू, तो अभी धीरे धीरे इसमें हम फिलअप यहाँ पे करेंगे। मान लीजिए हमने कहा गो टू टेबल, तो इस लेबल पे तो ये जाएगा। सबसे पहले ए में हमने वन इनिशियलाइज किया, नंबर में हमने फाइव यहाँ पे दिया, ये स्किप होगा क्योंकि लेबल है। गो टू टेबल तो ऊपर जाएगा एंड यहाँ पे परसेंट डी के अंदर नंबर इंटू एन यानी कि फाइव आपका प्रिंट होगा। लेकिन हमको टेबल को बार बार इंक्रीमेंट करना है, वरना अगले स्टेटमेंट में फिर वही चलेगा। तो कंडीशन कैसे लगाएंगे, उससे पहले सबसे पहले तो हम यहाँ पे a equals to A plus one करते हैं, ताकि सेकंड टाइम जब गो टू यहाँ पे हो तो सबसे पहले वन इंटू नंबर फाइव आएगा। देन आपका ए की वैल्यू हमने इंक्रीमेंट कर दी, यानी कि टू इंटू नंबर यानी कि टेन आएगा, then fifteen, then twenty, twenty five and up to, up to के लिए हमने कोई भी कंडीशन नहीं दी है, यानी कि फिलहाल यहाँ पे कोई भी कंडीशन नहीं है तो ये चलता ही रहेगा। तो गो टू से पहले हम कंडीशन अब यहाँ पे देते हैं। हमने कहा इफ़ अगर ए जो है वो लेस देन होता है इलेवन के, तभी आपका गो टू हो, यानी कि ये इसका पार्ट है यहाँ पे। तो इसको आप चाहें तो इन ब्रैकेट्स में लिखिए या आप इसको सिंपली एक ही स्टेटमेंट है तो डायरेक्टली भी लिख सकते हैं। तो गो टू टेबल, तो अब देखिए अब सिंपल सा हमने कंडीशन यहाँ पे डाल दी है, तो ए की वैल्यू वन है तो सबसे पहले ये पार्ट तो आपका चलेगा नहीं, तो सीधा इफ में यहाँ पे कंडीशन चेक होगी कि जो वन है वो लेस देन है इलेवन से, तो गो टू टेबल यानी कि टेबल पे जाओ, फाइव प्रिंट होगा। देन प्लस वन हो गया, अगेन अगेन यहाँ पे कंडीशन चेक हो गई, ए जो है वो लेस देन है, इंक्रीमेंट के बाद वैल्यू टू होने वाली है, तो टू जो है वो भी लेस देन है इलेवन का, तो again go to table, again value three होगी, अगेन गो टू टेबल। आपका जो टेबल हमारा है, जो लेबल हमने बनाया है, ये कब तक चलेगा, जब तक वैल्यू यहाँ पे इलेवन से कम है। तो टेन तक तो ये सही चलेगा, जैसे ही ज़्यादा होती है तो इफ आपका एग्जीक्यूट नहीं होगा एंड डायरेक्टली हम यहाँ पे रिटर्न ज़ीरो कर सकते हैं। तो अब देखिए इससे सिंपल तरीका हमारा लूप से है, डायरेक्टली हम चला सकते हैं। तो कभी भी अगर आप गो टू का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ज़्यादातर हम नहीं करते, अगर यहाँ पे हमको ज़रूरत पड़ती है तो साथ में हमने देखना है कि एक प्रॉपर फॉर्म में चले और ये इन्फिनिटी लूप की तरह यहाँ पे ना काम करे। तो आई होप गो टू भी आपको आया होगा, अभी प्रैक्टिकली भी हम देखेंगे। तो अब हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं रिटर्न एंड एग्जिट को।
तो आपका देखिए रिटर्न जो है ये तो नॉर्मली किसी भी फंक्शन को टर्मिनेट करने में हेल्प करता है। ये टॉपिक तो हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे जब हम यूज़र डिफाइंड फंक्शन क्रिएट करेंगे, यानी कि अपने फंक्शन हम क्रिएट करेंगे। एंड एग्जिट फंक्शन भी हम वैसे हम जब ज़्यादा हमारे फंक्शन होते हैं तभी हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर भी एक छोटा सा एग्जाम्पल से इनको हम समझते हैं। तो मान लीजिए हमारी जो मेन यहाँ पे फाइल होती है, standard input output header file, and then हम लिखते हैं इंट मेन, और मेन फंक्शन ये होता है जो कि आपका मेन इंजन होता है किसी भी प्रोग्राम का। तो अगर हम ये चीज़ जब यहाँ पे लिखते हैं एंड रिटर्न ज़ीरो करते हैं, रिटर्न ज़ीरो यानी कि कुछ भी रिटर्न हम यहाँ से नहीं कर रहे, तो ये तो नॉर्मल प्रोग्राम है। अब इसमें कितने फंक्शन है, एक ही फंक्शन है। तो अगर कोई भी प्रोग्राम होगा सी का, अगर ये पूछा जाता है उसमें एक ही फंक्शन है तो कौन सा होगा, मेन फंक्शन। लेकिन इसके अलावा हम अपने फंक्शन भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो वो हम कैसे करते हैं, सिंपल सा है। इंट फॉर एग्जांपल टुडे नाम से हमने एक फंक्शन क्रिएट किया एंड then हमने यहाँ पे इसमें भी एक प्रिंटफ स्टेटमेंट डाल दिया, फॉर एग्जांपल टुडे लिख दिया हमने केवल इसमें, एंड यहाँ से हम रिटर्न हो रहे हैं, रिटर्न ज़ीरो या जो भी हम रिटर्न करना चाहें ये हम बाद में देखेंगे, अभी फ़िलहाल केवल रिटर्न स्टेटमेंट हमने समझना है। तो अब देखिए ये स्टेट, ये जो आपका हमने यहाँ पे फंक्शन बनाया है सेम इसी तरीके का है, लेकिन ये ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट नहीं होगा, इसको हमने कॉल यहाँ से करना पड़ेगा इस तरीके से, टुडे एंड आपका कॉलिंग। तो सबसे पहले प्रिंट प्रिंटफ में हेलो आएगा, देन टुडे को कॉल किया, कंट्रोल यहाँ पहुँचा, तो प्रिंटफ के अंदर टुडे अगेन यहाँ पे आपका प्रिंट होगा एंड रिटर्न ज़ीरो, यानी कि यहाँ से हम वापस वहीं पे जा रहे हैं। तो ये आपका रिटर्न है, यानी कि रिटर्न आप सिंपली यहाँ पे कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे भी रिटर्न का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसको भी ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे रिटर्न से हम सिंपली एक फंक्शन से रिटर्न होते हैं। तो रिटर्न में तो आपका सिंपली एक फंक्शन से रिटर्न होगा। तो एक हमारा जो स्टेटमेंट है एग्जिट ज़ीरो, या एग्जिट कोई भी आप नंबर लिखिए उससे फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ता है। तो एग्जिट आपका क्या करता है, एग्जिट आपका पूरे ही प्रोग्राम को टर्मिनेट करेगा। जैसे यहाँ पे देखिए ब्रेक स्टेटमेंट एक लूप को टर्मिनेट करता था या मल्टीपल लूप्स को टर्मिनेट करेगा, कंटिन्यू स्किप करता है, वैसे गो टू पूरे लेबल पे आपका जंप करता है या पूरे डिफरेंट पार्ट पे ही जंप करता है। रिटर्न एक सिंगल फंक्शन से रिटर्न करने में हेल्प करता है। लेकिन मान लीजिए हम चाहते हैं कि यहाँ से रिटर्न ना हो, इसी फंक्शन से हम पूरा का पूरा प्रोग्राम जो है उसको टर्मिनेट कर दें। तो यहाँ पे जैसे इस फंक्शन को हमने कॉल किया तो यहाँ पे हम ये ना लिख के हम यहाँ पे लिख सकते हैं आपका एग्जिट ज़ीरो, यानी कि पूरा प्रोग्राम ही हम यहीं से टर्मिनेट कर देते हैं। तो इसमें जो न्यू कंपाइलर्स हैं उसमें वार्निंग्स भी हमें मिलती हैं, ओल्ड में नहीं मिलती थी क्योंकि तब हम गो टू भी इस्तेमाल ज़्यादा करते थे, एग्जिट भी करते थे क्योंकि पूरा प्रोग्राम हमने टर्मिनेट करना होता था। तो यहाँ पे भी अगर आप चाहते हैं किसी दूसरे फंक्शन से अभी आपको फंक्शन अगर नहीं पता है तो बेसिक मैंने इसको कोड को यहाँ पे लिखा है। जब हम डिटेल में समझेंगे कि कैसे हम अपने फंक्शन क्रिएट करते हैं देन आपको और अच्छे से समझ में आएगा। लेकिन फिलहाल अगर हमको किसी दूसरे फंक्शन से प्रोग्राम को टर्मिनेट करना है तो हम यहाँ पे या कहीं से भी पूरे प्रोग्राम में अगर आप चाहें मेन में या इस फंक्शन में और फंक्शन आप बनाएंगे तो कहीं से भी अगर आपको पूरे प्रोग्राम को टर्मिनेट करना हो तो इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं एग्जिट फंक्शन को। तो आई होप आपको ये पूरा समझ में आया होगा। तो स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं नोट्स के लिए एंड देन इन सभी कॉन्सेप्ट्स को हम प्रैक्टिकली सिस्टम पे भी देखेंगे। तो आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इन सभी कॉन्सेप्ट्स को अब हम यहाँ पे प्रैक्टिकली सिस्टम पे भी करके देखते हैं।
तो अब देखिए कॉन्सेप्ट तो हमने यहाँ पे समझा, तो इन्हीं सभी कॉन्सेप्ट्स को अब हम यहाँ पे प्रैक्टिकली भी देखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ब्रेक स्टेटमेंट को। तो इंक्लूड हम यहाँ पे कर लेते हैं अपनी हेडर फाइल को, standard input output header file and then int main. तो डायरेक्टली इसको एग्जांपल से ही हम यहाँ पे देखते हैं। तो पहले तो एक नॉर्मल लूप हम यहाँ पे रन करेंगे एंड देन उसको हम टर्मिनेट करेंगे फॉर स्टेटमेंट की मदद से। तो is less than equals to ten या लेस देन इलेवन जो भी आप यहाँ पे लिखना चाहें, a plus one and then हम यहाँ पे प्रिंट एफ के अंदर परसेंट डी स्लैश एन, क्योंकि वर्टिकली हमको यहाँ पे रिजल्ट चाहिए, a semicolon and finally return zero. तो ये देखिए, ये तो नॉर्मल हमारा प्रोग्राम है जो आपका इस तरीके से चलेगा। तो यहाँ पे हमको अब ब्रेक करना है, तो हमने कंडीशन यहाँ पे देनी है इफ़ अगर ए की वैल्यू फाइव होती है तो सिंपली हम यहाँ पे ब्रेक स्टेटमेंट को कॉल करते हैं। तो देखिए सिंपल सा है। तो इस तरीके से यहाँ पे देखिए वन टू थ्री एंड फोर, तो फाइव यहाँ पे नहीं आया क्योंकि ब्रेक हमने पहले यहाँ पे कर दिया है। और अगर आप बाद में करेंगे, यानी कि आप पहले अगर प्रिंट स्टेटमेंट देखना चाहते हैं देन आप ब्रेक करना चाहते हैं, तो आप ब्रेक स्टेटमेंट यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे लगाएंगे। तो देखिए सिंपल सा है। आई होप ब्रेक स्टेटमेंट आपको समझ में आया होगा। तो पहले आउटपुट में वन टू फोर आया था, अब वन टू फाइव यहाँ पे है। और ऐसे ही आपका नेक्स्ट जो है, जो कंटिन्यू स्टेटमेंट है वो भी सेम है। तो अगर हम यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं तो देखिए कंटिन्यू के बाद फ़िलहाल यहाँ पे कोई भी स्टेटमेंट नहीं है, तो यहाँ पे फ़िलहाल कुछ भी रिजल्ट हमको नहीं मिलेगा। As it is one to ten normally यहाँ पे प्रिंट हुआ है। हाँ, अगर इसके बाद कोई स्टेटमेंट होता, मान लीजिए इसको हम एक्स्ट्रा यहाँ पे लिख देते हैं, तो यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा आपका यहाँ पे एक बार स्किप होगा जब वैल्यू फाइव होगी। तो देखिए one extra, two extra, three extra, four extra, five and then केवल सिक्स है यहाँ पे, यहाँ पे एक्स्ट्रा नहीं लिखा हुआ है सिक्स के साथ। तो फिलहाल हम यहाँ पे इस तरीके से नहीं चलाएंगे। हमारा जो कंटिन्यू है इसको हम यहाँ पे न लिख के इसको हम ऊपर ले जाते हैं, देन आपको यहाँ पे फाइव जो है वो स्किप होता हुआ नजर आएगा। तो देखिए सिंपल था है, वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ पे स्किप हुआ एंड डायरेक्टली टेन तक आपकी यहाँ पे वैल्यू जो है वो एग्जीक्यूट हुई है। तो यहाँ पे हमने एक सम वाला प्रोग्राम भी देखा था थ्योरी में, तो ये जो कॉन्सेप्ट है तो सम भी हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो फाइव में हम कंटिन्यू करेंगे, वरना हम यहाँ पे सम जो है सम प्लस जो भी हमारा लूप है इसमें हम रन करते हैं। तो अब देखिए इसके बाहर हमने इस स्टेटमेंट को रखा है जो प्रिंटिंग स्टेटमेंट है, वरना ये प्रिंट होता आपका रहेगा। तो देखिए सिंपल सा हमने प्रोग्राम यहाँ पे क्रिएट किया। तो इसको अब हम यहाँ पे देखते हैं और सम जो है वो ए में ना नहीं है, वो आपका सम नाम के वेरिएबल के अंदर है। तो फाइव यहाँ पे एडअप नहीं होगा, बाकी सभी यहाँ पे एडअप होंगे, क्योंकि अगर फाइव भी एडअप होता है तो I guess fifty five आपका यहाँ पे आएगा। आप इसको यहाँ पे हटा के देख सकते हैं, यानी कि इसको कमेंट करके आप देख सकते हैं। तो I hope आपको यहाँ पे जो ब्रेक स्टेटमेंट है एंड जो कंटिन्यू स्टेटमेंट है आए होंगे। तो अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे है इसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं, यानी कि हमारा जो यहाँ पे गो टू स्टेटमेंट है। तो गो टू को पहले तो हम सिंपल तरीके से यहाँ पे समझेंगे, यानी कि जो इसका सिंपल यहाँ पे सिंटैक्स है पहले उसको हम यहाँ पे समझ लेते हैं। देन गो टू का हमने जो टेबल जनरेट किया था वो भी हम यहाँ पे करेंगे। तो इंट मेन एंड सीधा मान लीजिए गो टू एक लेबल हमने यहाँ पे दिया था, फॉर एग्जांपल से हेलो, तो हमने से हेलो यहाँ पे लिखा एंड से हेलो हमने यहाँ पे बनाया जो इसका लेबल है। एंड इसके अंदर एक प्रिंट स्टेटमेंट में हम यहाँ पे लिख देते हैं से हेलो एंड साथ में चलिए न्यू लाइन एंड एक और स्टेटमेंट हम यहाँ पे लिख देते हैं प्रिंटफ में ही आपका, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे लिखते हैं मॉनिटर, चलिए हम लिख देते हैं। तो दो स्टेटमेंट हमने यहाँ पे लिखे हैं, लेकिन जैसे ही से हेलो यहाँ पे आपका कॉल होता है या गो टू स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा तो यहाँ पे आपका ये तो ठीक है क्योंकि इसमें फॉरवर्ड जंपिंग आपका हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए इसको अगर हम एग्जीक्यूट करें से हेलो मॉनिटर, ये तो आपका सही है, लेकिन अगर बीच में कोई स्टेटमेंट होते तो उसको ये स्किप कर देता। दिस इज़ स्टेटमेंट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तो ये देखिए इस स्टेटमेंट को ये स्किप यहाँ पे कर देगा एंड देन कोई तरीका यहाँ पे नहीं है। इसको भी अगर हमने प्रिंट करना हो, अगर नॉर्मली हमने फॉरवर्ड जंपिंग में यहाँ पे यूज़ करना है तभी आपका परफेक्टली चलता है, लेकिन अगर इस स्टेटमेंट को यहाँ पे ना लिख के अगर हम इसके बाद में इसको लिखते हैं, यहाँ से इसको अगर हम हटा दें और यहाँ पे इसको हम यहाँ पे लिखेंगे तो देखिए इन्फिनिटी टाइम्स यहाँ पे चलने वाला है। तो इसको देखिए मैं रन यहाँ पे करता हूँ तो सिंपल सा है। तो देखिए इन्फिनिटी लूप हमारा यहाँ पे जनरेट हो गया, यानी कि हर बार ये आपका चलने वाला है। तो इस तरीके से जब भी आप इसे यहाँ पे लगाते हैं गो टू को, तो आपने एक कंडीशन भी वहाँ पे देनी है जो कि इसको स्टॉप यहाँ पे करेगा। तो अब हम यहाँ पे टेबल जनरेट करते हैं, तो int a equals to one and हम एक नंबर भी यहाँ पे ले लेते हैं, मान लीजिए सेवन हमने यहाँ पे लिया एंड देन हम यहाँ पे एक लेबल क्रिएट करेंगे टेबल नाम से। तो प्रिंटफ के अंदर हम यहाँ पे परसेंट डी की मदद से परसेंट डी स्लैश एन हम यहाँ पे ए जो हमारा यहाँ पे वेरिएबल है मल्टीप्लाई बाय नंबर एंड इसके बाद ए को हम इंक्रीमेंट भी करते हैं। तो लॉजिक तो हमने देखा, सिस्टम पे भी इसको हम देख लेते हैं। एंड then अगर हम यहाँ पे डायरेक्टली लिखते हैं गो टू टेबल और हम कोई कंडीशन यहाँ पे नहीं लगाते, तब तो ये क्या करेगा, ये इन्फानाइट टाइम्स यहाँ पे चलता है। देखिए इस तरीके से, तो देखिए इन्फानाइट टाइम्स यहाँ पे ये चल रहा है। तो यहाँ पे हमको कंडीशन भी देनी है ताकि ये इन्फानाइट टाइम्स यहाँ पे ना चले और हमको प्रॉपर रिजल्ट यहाँ पे मिले। तो हमने कहा जब तक इसकी वैल्यू 11 से कम होती है केवल तभी ये गो टू यहाँ पे टेबल हो। तो अब देखिए, तो अब देखिए सेवन की जो टेबल है वो परफेक्टली यहाँ पे जनरेट हो गई है। तो जब भी आप गो टू यूज़ करेंगे तो आपने कंडीशंस भी यहाँ पे देखनी है। एंड then finally जो हमारा रिटर्न स्टेटमेंट एंड एग्जिट था उनको भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर नॉर्मली हम लिखते हैं print F this is main function, ये हमारा मेन फंक्शन है। एंड इसको आप आउटपुट में भी देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल रिटर्न ज़ीरो मैंने यहाँ पे लिखा, तो इसको जब हम यहाँ पे रन करते हैं तो नॉर्मली देखिए रिटर्न ज़ीरो प्रोसेस यहाँ पे जो एग्जीक्यूट हुई है इतने सेकंड्स के अंदर और रिटर्न जो वैल्यू की है वो ज़ीरो की है। तो यहाँ पे अगर आप कुछ और भी लिखना चाहें, फॉर एग्जांपल अगर मैं रिटर्न वन यहाँ पे लिख देता हूँ तो इसमें भी सेम आउटपुट में आपको कोई डिफरेंट नज़र नहीं आएगा। देखिए रिटर्न वैल्यू वन यहाँ पे है, तो ये फंक्शन से वैल्यू रिटर्न करने में हेल्प करता है। तो एक और फंक्शन हम मान बना लेते हैं, मान लीजिए टुडे नाम से, एंड then इसमें हम लिख देते हैं दिस इज़ our function. ये फंक्शन यूज़र डिफाइंड फंक्शन है, तो ये मेन फंक्शन है, इसको हम न्यू लाइन में यहाँ पे डाल देते हैं एंड ये हमने खुद यहाँ पे क्रिएट किया है। तो यहाँ से भी रिटर्न ज़ीरो, कुछ भी हम रिटर्न नहीं कर रहे, लेकिन ये देखिए ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट नहीं होता। अगर इसको हम रन करेंगे तो यहाँ पे देखिए दिस इज़ मेन फंक्शन केवल चल रहा है। तो इसको चलाने के लिए हमने यहाँ से लिखना है आपका टुडे फंक्शन, यानी कि इसको हम सिंपली कॉल कर रहे हैं। तो इसको जब हम आगे डीपली इन कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे तब इसको हम देखेंगे। तो this is main function, this is our function. तो सिंपल है। तो स्पेलिंग थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक मैंने कर दी है, तो देखिए सिंपल सा है। अब यहाँ पे जो एग्जिट फंक्शन है, मान लीजिए यहीं पे अगर हम एग्जिट यूज़ करें तो एग्जिट पूरे को ही यहाँ पे टर्मिनेट कर देगा। हम इस फंक्शन को कॉल तो कर रहे हैं, यानी कि कंट्रोल यहाँ पहुँचेगा, देन ये आपका एग्जिट ज़ीरो, तो ये स्टेटमेंट प्रिंट नहीं होगा और हमारा जो प्रोग्राम है वो एग्जिट यहाँ से हो जाएगा। तो देखिए सिंपल सा है। तो देखिए this is main function and यहाँ पे एग्जिट भी हो गया। तो यहाँ पे एक छोटी सी वार्निंग हमको यहाँ पे मिलती है, पुराने कंपाइलर्स में नहीं मिलती, अगर आप नए कंपाइलर्स यूज़ करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगी। तो आई होप अगर आपको प्रोग्राम एग्जिट करना है तो रिटर्न है, जंपिंग के लिए आपका ब्रेक एंड कंटिन्यू है, एंड अगर आप एक डिफरेंट लेवल पे जंप करना चाहते हैं तो उसके लिए गो टू स्टेटमेंट हमारा है।
तो आई होप आपको ये सभी कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। तो प्रीवियस हमारी जितनी वीडियोस हैं वो भी आपने देखनी है, वीडियो नंबर वन टू इलेवन, क्योंकि इन्हीं वीडियोस में आपके बेसिक्स हैं। और जो वीडियो पूरी जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इसी के साथ ये वीडियो भी ख़त्म होती है, वीडियो नंबर ट्वेल्व। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर थर्टीन, जहाँ से हम स्टार्ट करेंगे पैटर्न्स क्रिएशन, यानी कि हम इन सभी कॉन्सेप्ट्स को अब एक साथ सीखने वाले हैं।